नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं और मैं हूं आपके साथ रंजन सिंह। आपको बता दें कि पटना गया डोभी लाइन को लेकर जिस प्रकार से उस निर्माण में देरी हो रहा है और उसको लेकर High Court ने फटकार लगाया है और उसकी रिपोर्ट मांगी है। आपको बता दें कि Patna Gaya Dobhi line N H eighty को लेकर आज High Court ने जवाब मांगा है कि आखिरकार इसका निर्माण में देर क्यों हो रही है। PatnaHighCourt ने Patna Gaya Dobhi N H eighty three four lane के मामले में सुनवाई की। चीफ जस्टिस संजय करोल की खंडपीठ ने सुनवाई करते हुए डीएम गया व अन्य संबंधित अधिकारियों को एनएच पर से अतिक्रमण हटाने का निर्देश दिया है। साथ ही जिनका भूमि अधिग्रहण किया गया है उन्हें मुआवजा देने की कार्रवाई में तेजी लाने का निर्देश दिया गया है। आज कोर्ट में गया के डीएम, एनएचआई के क्षेत्रीय पदाधिकारी और निर्माण कंपनी के अधिकारी उपस्थित थे। कोर्ट के निर्माण कंपनी से कहा कि बहुत ही धीमी गति से हो रहा है, इसे काम काफ़ी कम हुआ है। कोर्ट ने उन्हें निर्देश दिया है कि निर्माण के लिए निर्माण की जा रही कार्रवाई का ब्यौरा अगली सुनवाई में कोर्ट को प्रस्तुत करे। कोर्ट का कहना था कि जमीन मालिकों को मुआवजा का भुगतान अब तक क्यों नहीं किया गया, इसका काम में ढिलाई नहीं बरतनी चाहिए। राज्य सरकार की ओर से अपर महाधिवक्ता अंजनी कुमार ने कोर्ट को बताया कि इस राष्ट्रीय राजमार्ग का निर्माण तीन चरणों में होना है। patna से जहानाबाद और जहानाबाद से गया तथा ये डोभी तक होने वाली निर्माण कार्य धीमी प्रगति से चल रही है। एनएच की ओर से कोर्ट को बताया गया है कि निर्माण कार्य चल रहा है। कोर्ट का कहना था कि भूमि मुआवजा को लेकर कई शिकायतें मिली है। सड़क निर्माण कार्य के लिए किसानों का जमीन अधिग्रहण किया गया है, लेकिन उन्हें मुआवजा का भुगतान नहीं किया गया है। 16 मई 2022 को इस मामले पर फिर सुनवाई की जाएगी। कोर्ट ने ये निर्देश दिया है कि आखिरकार जो सड़क बनाने के लिए किसानों का जमीन लिया गया, आखिरकार उसका मुआवजा अब तक सरकार ने क्यों नहीं दिया है। इसको लेकर कई तरह की शिकायतें कोर्ट में आ रही है और उसी को लेकर आज जब High Court ने सुनवाई की है तो इसमें सवाल भी पूछा है राज्य सरकार से और राज्य सरकार ने इसका जवाब दिया है कि तीन चरणों में इसको बनाना है। हालांकि अगली सुनवाई 16 मई 2022 को होना है और उसमें जवाब मांगा गया है आखिरकार क्यों देरी हो रही है। News4Nation के साथ नमस्कार।